आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, जैसा कि इस क्वेश्चन में हम देख रहे हैं कि एक point source दिया गया है जिसको कि 15 सेंटीमीटर लेंस है, जो कि जिसको हम के एल से डिनोट किए हैं वहाँ से रखा गया है, जिसका कि focal length जो है ना 10 सेंटीमीटर है, ठीक है, और वो principal axis पर रखा हुआ है। और बोलता है कि हाँ, कितना दूर पे हम एक डाइवर्जिंग लेंस रखें। डाइवर्जिंग लेंस मतलब कि कॉन्वेक्स लेंस, कितना दूर पे हम एक diverging lens, diver, sorry diverging mirror रखें, यहाँ मिरर है, डाइवर्जिंग मिरर रखें जिसका कि focal length 12 सेंटीमीटर है, ठीक है, और जो कि वो रियल इमेज फॉर्म करेगा, ठीक है, सोर्स पे ही। तो सोर्स पे रियल इमेज फॉर्म करने के लिए देखिए क्या होगा यहाँ पे, तो एक बात का हमें ध्यान रखना होगा कि यहाँ पे मान लीजिए कि सोर्स है, सोर्स है और यहाँ पे लेंस से कोई भी, मान लीजिए कि लाइट यहाँ से सोर्स से निकला और यहाँ पे रिफ्रैक्ट होकर के यहाँ पे मान लीजिए कहीं मिरर रखा हुआ होगा, मिरर रखा हुआ होगा, यहाँ पे लाइट निकला और लेंस की वजह से मान लीजिए कि कहीं आई वन पे इमेज बनता है, ठीक है, और हम इसके बीच क्या कर रहे हैं, एक मिरर रख रहे हैं। मिरर में तभी ये सो, सोर्स पे बनेगा जबकि यहाँ पे इसमें परपेंडिकुलर पकड़े और ये उसी पाथ को रिट्रेस करके फिर यहाँ पे सोर्स पे ही इमेज उसका बना दे, ठीक है, मिरर की वजह से सोर्स पे ही इसका। तो पूछ रहा है कि यहाँ पे कि कितना डिस्टेंस पे लेंस से जो है ना, लेंस से कितना डिस्टेंस पे मिरर को रखें, ठीक है। तो मान लेते हैं कि एक्स डिस्टेंस, पहले तो हम फाइंड करते हैं कि एस यहाँ पे जो सोर्स था इसके वजह से कहाँ पर इमेज बन रहा होगा। तो चलिए हम फाइंड करते हैं, लेंस फार्मूला हम लगाते हैं यहाँ पे। लेंस फार्मूला होता है one upon V minus one upon U equal to one upon F, ठीक है। यहाँ पे अगर हम u इक्वल टू लेंस के लिए u इक्वल टू हो जाएगा माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर। क्यों होगा u equal to minus fifteen centimetre? क्योंकि यहाँ पे है ये, अगर यहाँ पे हम ओरिजिन इसको यहाँ पे लें, ठीक है, तो इसकी ये लेफ्ट साइड में है जो कि निगेटिव है, तो माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर होगा, ठीक है, साइन कन्वेंशन के अनुसार। इसका focal length होता है पॉजिटिव में plus ten centimetre, focal length इधर लाई करेगा राइट साइड में। सो, आ, तो यहाँ पे अगर हम one upon V equal to one upon F plus one upon U में यहाँ पे पुट करें तो one upon V equal to one upon F कितना हो जाएगा, plus ten centimetre plus one upon minus fifteen centimetre, ठीक है। यहाँ पे तो v इक्वल टू यहाँ पे आ जाता है थर्टी सेंटीमीटर आ जाता है v इक्वल। यहाँ पे इसका साइन जो है ना पॉजिटिव है, तो इसका साइन पॉजिटिव क्या बनाता है, बताता है कि इसका राइट साइड में यहाँ से जो है ना थर्टी सेंटीमीटर पे इमेज बनेगा इसका, ठीक है।
थर्टी सेंटीमीटर पे मान लेते हैं, यहाँ पे इमेज बना आई वन बना, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि, आ, कि एक जो है ना हम यहाँ पे डाइवर्जिंग मिरर जो है हम इंट्रोड्यूस कर दिए, तो इसके वजह से क्या हो रहा है ना कि कितना दूर पे हम डाइवर्जिंग मिरर इंट्रोड्यूस करें जो कि इसका जो इमेज है ना इसकी वजह से मिरर की वजह से मिरर से रिफ्लेक्ट होकर के फिर यहाँ पे सोर्स पे ही इमेज बन जाए। तो ये पाथ को रिट्रेस करना अगर सोर्स सोर्स पे अगर हम किसी का इमेज बनाए तो बनाना चाहते हैं तो ठीक है, तो ये इतना दूर पे होना चाहिए ताकि ये रिट्रेस कर जाए पाथ। अच्छा ठीक है। लेंस जो है, लेंस कहाँ पे इसका इमेज बनाता है, आई वन पे, ठीक है। अब लेंस इमेज आई वन पे बनाता है, यानी कि ऑब्जेक्ट जो है, अब लेंस का इमेज जो है मिरर के लिए क्या हो गया, मिरर के लिए ऑब्जेक्ट हो गया, यानी कि ये जो है ना मिरर के लिए फोर मिरर ये ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट की तरह काम कर रहा होगा तो ऑब्जेक्ट इतना दूरी पे होना चाहिए कि मिरर की वजह से भी ना इमेज जो है यहीं पे बने, ताकि ये फिर से रिट्रेस कर जाए पाथ को, ठीक है। ऑब्जेक्ट भी यहीं हो जाए, तो मतलब कि वो कौन सा होता है, मतलब कि अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर पे हम हमें पता है कि अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर पे अगर कोई भी ऑब्जेक्ट रहे तो उसका इमेज जो है ना, इमेज जो है उसका भी रेडियस ऑफ कर्वेचर पे ही बनता है, ठीक है, ठीक है। तो सो ये जो है ना यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, 24 सेंटीमीटर। क्यों है 24 सेंटीमीटर? क्योंकि यहाँ पे focal length हमें जो दिया हुआ है वो है 12 centimetre. 12 centimetre radius of curvature कितना होता है, 2 into focal length equal to 24 centimetre. अगर हम रेडियस ऑफ कर्वेचर पे अगर हम कोई ऑब्जेक्ट रखें तो उसका इमेज भी रेडियस ऑफ कर्वेचर पे बनता है। अगर इसका इमेज भी रेडियस ऑफ कर्वेचर पे बन गया, इस मिरर के कारण रेडियस ऑफ कर्वेचर बना, तो फिर यही पाथ को रिट्रेस करेगा और ये फिर यहाँ पे सोर्स पे बना देगा। सो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस 24। तो हमें क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि मिरर को कहाँ पे प्लेस्ड करें, ठीक है, लेंस से। तो लेंस का डिस्टेंस ये एक्स फाइंड करना था, हमें ये 30 निकल गया, ये 24 है, तो हमारा एक्स कितना हो गया, 30 centimetre minus 24 centimetre equal to 6 centimetre. तो मिरर को जो है हम 6 सेंटीमीटर लेंस से प्लेस्ड करेंगे राइट साइड में, तो वो रिट्रेस करेगी पाथ को।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।